आज हम करने वाले हैं topic आप देखी सकते हैं air pollution and chapter जो ongoing चल रहा है अपना natural resources और इस chapter में अभी तक हमने basics जो natural resources होते हैं basically वो हम पढ़ चुके हैं अब बस थोड़ा सा इस natural resources से related क्या-क्या problems आती हैं थोड़ा उनको देखते हैं अचा हमने पहले क्या पढ़ा था renewable, non-renewable resources, exhaustible, inexhaustible resources हो सब करा था हमने जिसमें हमने देखा था कि यह जो हमारे air pollution है sorry not air pollution जो air है water है यह सब renewable resources में आ जाते हैं in the sense they are inexhaustible okay तो यह है लेकिन problem यह है कि विचारे inexhaustible तो है को issue नहीं है लेकिन इनके साथ में विचारे pollute कितना हो रहे हैं, they are badly polluted, right, तो क्या है reason, क्या problem है वो detail थोड़ा सा देखते हैं ताकि आप लोग भी aware हो जाए, awareness एक बहुत बढ़ा role play करता है बच्चों जब हम इन चीजों की बात करते हैं, ठीक है, तो सबसे पहले pollution क्या है यह समझते हैं, pollution क्या है, the undesirable, undesirable change in the quality of, यह वो ओफ है, okay, air, water and soil, तो जब कोई air हो, water हो, soil हो, इनमें अगर बिल्कुल undesirable, जो change हम नहीं चाहते हैं, लेकिन, मतलब natural से, थोड़ा सा गंदा वाला change अगर आ जाए, जो की desirable, obviously नहीं होता, तब हम उसको pollution कहते हैं, और due to the presence of, किसकी वज़े से? due to the presence of harmful substances और pollutants, यह पलुटेंट के presence में, जब air, water और soil या land, इनमें कोई भी अंदेजारेबल चेंज आ गया, तो उसी को हम pollution कहते हैं, और pollution होता है, pollutants की वज़े से, ओके, तो देखते हैं, air pollution किस से होता है, तो बस अगर आप air pollution को define कर रहे हैं, तो आपको बस change in the quality of only air लिखना है, water soil हटा सकते हो, और इसके लिए जो भी pollutants होंगे, वो क्या-क्या pollutants हो सकते हैं, बच्चों, जो air को pollute करते हैं, तो पहला है, pollutants of air, ठीक है, air pollutants देख रहे हैं, तो पहला है, unburnt hydrocarbons, बच्चों, unburnt hydrocarbons क्या है, देखो, fossil fuels जब unburnt होते हैं, mainly इसका source fossil fuels होते हैं, तो fossil fuels unburnt होते हैं, तब ये निकलते हैं, और इससे निकलता है, मतलब इसका जो product होता है, फिर वो carbon monoxide है, ठीक है, carbon monoxide से मतलब फॉसिल फ्यूल्स निकलते हैं और फिर हैं carbon monoxide क्या करता है यह बेसिकलि हम जो oxygen ब्रीदिन करते हैं न बच्छों तो oxygen को ट्रांस्पोर्ट जो है वो हीमोग्लोबिन करता है हमारी बॉडी में हर एक cell को oxygen की requirement होती है ताकि वह energy ले सके तो उस पूरी cell में पूरी body में oxygen transportation hemoglobin करवाता है ताकि हमारी body energy ले सके और हम फुर्ती से सारा काम कर सके हमारे सारे life processes normal चले अच्छा अब क्या होता है कि atmosphere में अगर ये carbon monoxide की quantity बढ़ गई तो हम क्या inhale करेंगे carbon monoxide तो जादा जादा carbon monoxide अगर body में चला गया तो क्या problem आजाएगी तो ये problem आजाएगी कि instead of oxygen transportation by hemoglobin हमारा hemoglobin carbon monoxide transportation करने लग जाएगा और फिर उससे क्या problem आएगी उससे फिर body में carbon monoxide poisoning हो जाएगी और 10 तरह की बिमारियां हो जाएगी ये problem है तो carbon monoxide is very bad really bad ठीक है दूसरा है ओक्साइड ऑफ नाइट्रोजन sulfur तो sulfur nitrogen ये जैसे कि nitrogen oxides है NO2 है ना nitrogen oxide हो गया sulfur dioxide sulfur trioxide SO2 हो गया SO3 हो गया तो ये जो भी है these all are very bad pollutants ठीक है और nitrogen dioxide भी आजाएगा इसी में और इससे फिर body में अगर चीजे गई तो फिर unnecessary health problems दूसरे आ जाते है respiratory issues आ सकते हैं बच्चों ठीक है so oxides of nitrogen then comes जो तीसरा pollutant है वो है हमारा smoke अब automobiles smoke कहां से आता है burning जैसे कि गाउं में वो जो कोईले वगेरा burn करते हैं ठीक है smoke कहां से निकलता है burning of wood जो गाउं में वो करते हैं या फिर automobiles तो यह source है मतलब smoke production के ठीक है और इससे फिर निकलते हैं harmful जैसे की sulfur dioxide arsenic इस तरह के harmful वो निकलते हैं बच्चों gases okay और उन harmful gases से फिर हमारी को problem आती है तो में यह है कि हवा में इतनी गंदिगी अब हवा का composition मैंने आपको पढ़ाया है कि 78% nitrogen होना चाहिए 21% oxygen होना चाहिए and 0.03 co2 होना चाहिए और फिर contributory gases जो argon neon है यह सब कुछ trace amounts में तो यह basic clean air का component है अब इसमें भर गया है दुनिया भर के suspended particles है ना दुनिया भर के suspended particles हो चुके हैं यह बहुत छोटे particles होते हैं जो air में घूमते रहते हैं और हम inhale और कर लेते हैं very small particles suspended particles क्या है very small particles that are suspended in air that are suspended in air and can even be inhaled इतना है कि बार बार आप यह गंदा एर जो है वो inhale भी कर लेते हो तो air pollution में सबसे बड़ी problem यही तो है burning of wood automobile से smoke inhale कर रहे हैं suspended particles inhale हो जाते हैं उसके अलावा aerosols है aerosols क्या है aerosols भी पार्टिकल्स के साथ particles plus small droplets चोटे चोटे जो वेपर के droplets होते है न वो चीज हो जाती है जैसे कि cfc है cfc क्या है chlorofluorocarbons इसके बारे में आप पढ़ो गया भी और इस चाप्टर में यह यह refrigerator से निकलते हैं AC जो भी coolant होता है न उससे निकलते हैं तो जो भी coolant होता है उनसे निकलते हैं बहुत problematic होते हैं ज्यादा AC cooler not cooler AC refrigerator jet planes उन में से निकलते हैं यह तो वहाँ दिक्कत आते हैं तो इससे क्या ozone layer पे सीधा सीधा खत्रा आता है इस तरीके से बच्चों यह sources of air pollution है तो इतना जादा मतलब air जो है वो pollute करते हैं अब इससे effects क्या क्या हो सकते है sources तो यह सारे हो गए ठीक है इसके effects क्या हो सकते हैं तो effects में आप पढ़ेंगे effects तो बहुत सारे है human health is affected badly as many respiratory disorders are caused ठीक है बहुत सारे respiratory disorders cause हो जाते हैं SO2 NO2 combine यह दोनों major pollutants है ठीक है नाव दे कमबाइन with water in atmosphere जो water vapor होते हैं बच्छों atmosphere में उसके साथ यह SO2 NO2 combine हो जाते हैं and forms sulfuric acid and nitric acid okay they form sulfuric acid and nitric acid and when it rains and when it rains rains these acids also fall down as acid rain rain इसी को acid rain बोलते हैं क्योंकि atmosphere में खूप सारा NO2 SO2 बन चुका है अब वो atmosphere के water या water vapor से combine हो जाते हैं and then they form sulfuric acid nitric acid और फिर यह जब बारिश होती है तो यह acids बारिश के साथ-साथ नीचे आते हैं and they fall down as rain और उसी को हमें acid rain कहते हैं ताजमेहल का जो corrosion हुआ है जो marble उसका इतना white है जो ऐसे बिलकुल dark हो गया है that is because of acid rain तभी तो ताजमेहल के आसपास के जित्ती भी factories थे उन सब को बंद करवाया गया है बच्चों दिस वस सोचो इतना severe effect था air pollution का ठीक है so this is air pollution okay तो यह है बच्चों और overall बस आप air pollution को यही बोल सकते हो कि जितना जादा polluted air जितना हम वह inspire करेंगे आप inhale करेंगे यह air को तो दुनिया भर के disorders जो है वो cause होते हैं body में disorders are cause जैसे कि मैंने लिखा है like heart diseases हो सकते हैं cancers हो सकता है तो इस तरह की बच्चों बहुत बिमारिया जो है वो pollution की वजे से हो सकते हैं so this is air pollution now continue करते हैं topic को and the next topic is water pollution तो यहाँ पर भी water pollution में भी वही बात है that is undesirable change in the quality of water कि क्या अब देखो earth पे आप सोचो कितना पानी है बच्चों 3 4th part जो है वो water से भरा है earth का 3 4th portion is covered with water और इस पानी में अगर कोई भी गड़बड होती आना the undesirable change अगर आता है तो that is water pollution लेकिन इसमें change आना भी बहुत जादा problematic है because water is something जिसके बिना तो आप सोचो survival बहुत जादा obviously air के बिना भी नहीं है survival तो air water यह सब ऐसी चीजें है soil जिनके बिना survival पे question mark लग जाता है और लेकिन यही चीजे pollute हो रही है सोचो अब water की आप अगर वो देखो requirements देखें तो endless requirement है water is important as it is the it is the constituent of protoplasm जो हमारे cell है उसका main constituent है यह ठीक है दूसरा it is the universal solvent many terrestrial and aquatic organisms reproduce using water मतब सीधा सीधा life related वो है all the household industrial वोक नीड वोटर जित्ती भी घर के काम है बिना पानी के हो नहीं सकता और बहुत सारे इंडस्ट्रीज भी ऐसे हैं जो बिना पानी के हो नहीं सकते ठीक है ठीक है तो आप देख सकते हो वोटर कितना ज्यादा बच्चो इंपॉर्टन है तो इस अलीड वोटर है ना और वोटर और भी हमारा इंपॉर्टन कॉमपोनेंट है जैसे कि जित्ती भी घर के फोटो सिंथेसिस जो होता ना फोटो ईटोसिंथेस जो लाइफ सपोर्टिंग सिस्टम है पूरे अर्थ का वो फोटोसिंथेस लैएlex के वजेसे होता है और उससे जो ऑक्सिजन निकलता है अभी तो मैं वैसे लिख दिख वो जो oxygen निकल रहा है, वो पानी की breakdown से ही निकल रहा है, अब आप समझो, water कितना important है, okay, so these are the main need of water, अब water इतना, मतलब ये तो कमी है, और सोच लो आप बहुत हर जगे कहां नहीं required है पानी, आप ये सोचो, है न, जिन्दा रह दे के लिए ज़रा सा एक दिन पानी कम पी हो, त अगर कम पानी पीते हैं तो, तो पानी तो हर जगे है, proper survival चाहिए, तो पानी तो is needed badly, right, तो ये तो पानी की आपकी requirements हो गई, और क्यों water important है, अब आप सोचो, life supporting material है, अब इसको अगर हम pollute कर देंगे, तो फिर कहां जाएंगे हम, और वैसे ही पानी का shortage हो रहा है, तो एक त जाएंगे हैं तो, लेट चेक आउट क्या रीजन से सोर्सेस, सोर्सेस ओफ वाटर पल्यूशन, तो पहला तो है, डुमेस्टिक सीवेज, जो भी डुमेस्टिक सीवेज है, अब्यस्ली घर का सीवेज है, वो घर की जित्ती भी, वाटर है, दिन डुमेस्टिक डिटरजेंट्स वाला जो वो है, डिक्टर्जेंट्स, वाला जो बाथरूम वाटर है, पूरा, वो सब चीजें जो हैं, वो पानी में ही जाता है, दिन थर्ड इस इंडॉस्ट्रियल एफ्लुएंट, अज फोर्थ इस फटिलाइजर्स, और पेस्टिसड़्स, देखो, डोमेस्टिक सीवेज तो आप जानते ही हो, कि घर का जो भी सीवेज होता है, वो वाटर बोडी में ही रिलीज किया जाता है, तो तो दाप्स्टिक जो भी डिटर्जेंट्स, जो बाथरूम वेस्टिक जो वोस्ति सोते है, soap and detergent वाला, वो सब भी पा नी में ही रिलीज किया जाता है, यान इंडस्टिरрал एफखलु है, एंडस्ट्रे इस खभी जो भी एफ्खलु एफखलु ए वो भी सीधय वो भी रिलीज की जाती है, और डंड ञैंस पे जो भी देखा यूँ औगा आपने आप चले जा यमुना, डेली में जो यमुना है, क्या हालत हो रखी है, यमुना की, इस्ट नट वो जो प्येरिटी, यमुना की जो प्येरिटी है, वो कहीं ही नहीं, it's all, I mean सो डर्टी मतलब इतना ब्लाक कलर का दिखता है लिटरली उसमें वो पहले वाली बात कहां है तो इस आल दे इंडस्ट्रिल एफ्लुएंट पूरा यह जो भी चीजें सब यह मुना में डिस्पोस हो रहा है तभी तो उसकी ऐसी हालत हो रखी है तो rivers को बचाना बहुत जरूरी है क्योंकि they are the source of everything जो भी हम life जी रहे हैं क्योंकि water का importance तो बार बार में क्या बताऊं समझी सकते हो आप तो यह है और इस पे अब इन control measures में हम क्या कर सकते हैं तो यह जो भी चीजें वहां जारी है पानी में सीधा सीधा तो control में यही है सीधा सीधा कि we should first of all treat these water जैसे कि there are sea waste treatment plants sea waste treatment plant में इनको proper तरीके से treat करें contamination free करें ठीक है और फिर उसको water body में release किया जाए तब तो यह फिर भी वो हो सकता है साफ हो सकता है थोड़ा है ना तो यह sources of water pollution होई यह जैसे मैंने कहा कि इनको treat करके फिर water body में release करें तब जाके थोड़ा सा कम होगा तो sea waste treatment plants हैं इंडिया में वैसे जहां पर यह सारे जो domestic waste होते हैं वो properly क्या होते हैं बच्चो treat होते हैं ठीक है लेकिन इतना भी नहीं हो पाता है कि बिल्कुल ही clear हो जाएं अब इससे क्या है harmful effects तो obviously आते ही हैं ठीक है harmful effects क्योंकि treat में ऐसा awareness देको सबको आ चुका है गंगा action plan वगेरा चल रहा है कि पानी को हम cleaning करें सब चल रहा है लेकिन फिर भी उस level का नहीं है problem तो हो रही है और इसके harmful effects भी होते हैं जैसे कि जो भी यह गंदिगी discharge हुआ है water body में तो harmful मतलब toxic substances toxic यानि poisonous substances उसमें चले जाते हैं और उनको वहां की जो aquatic fishes होते हैं जैसे कि mercury है तो यह toxic substance है अब इस तरह के toxic substance जो join हो जाए पानी में चले जाते हैं और वो पानी में फिर वहां की जो aquatic fishes हो यह खाती है फिर उनको दूसरी problems आती है और यह हमेशा ध्यान रखना दुनिया में जितना biodiversity है न उतना flourished रहेगा और जितना organism को problem आएगा उतना दिक्कत आएगा ठीक है तो यह है उसके अलावा contaminated water में bacteria viruses होते ही हैं जो toxic substances की वज़े से बनपते हैं उनमें फिर उन पानी को अगर हम तक हम किसी भी थरीके से यूज में लेते हैं तो हमें बीमारिया हो जाती है जैसे की cholera वगेरा तो waterborne diseases हो जाती है अपने को है न उसके अलावा desirable substances भी कम हो जाते हैं desirable substances in water is reduced ठीक है desirable substances in water is reduced like dissolved oxygen तो होता क्या है कि रेको पानी में dissolved oxygen होता है बच्चों ओके और वो dissolved oxygen क्या करता है ना अक्वेटिक और गयानिजम उसी dissolved oxygen को यूज करके अपनी लाइफ को support करते हैं अचा अब क्या हुआ अब toxic substances कर दी गई पानी में तो अब उससे क्या होगा dissolved oxygen जो है वो बिल्कुल लो हो जाएगा अब लो हो जाएगा तो सोचो oxygen की कमी होने से वहां की और गयानिजम को problem होगा की नहीं होगा of course होगा तो ये problem आ जाती है तो dissolved oxygen बिल्कुल नीचे चला जाता है instead बढ़ क्या जाता है BOD is increased और BOD जितना increased रहेगा उतना गंदा पानी वो होगा BOD का मतलब है biochemical oxygen demand मतलब BOD is biochemical oxygen demand यानि पानी में जितना जादा organic matter रहेगा यानि जितनी गंदगी रहेगी न बच्चो उतना ही उस गंदगी को digest करने के लिए और जो bacteria होंगे वो oxygen का demand करेंगे यानि बहुत सारे bacteria बहुत सारा oxygen वो demand कर रहे हैं ताकि पानी के और यानि चीजों को digest कर सके यानि के पानी उतना ही गंदा है तो कहने का मतलब dissolved oxygen जितना जादा पानी उतना साफ लेकिन B.O.D. अगर जादा हुआ यहां लिख देती हुए more the B.O.D. more polluted is the water जितना जादा B.O.D. होगा पानी का उतना पानी उतना पानी होगा जितना जादा dissolved oxygen होगा उतना साफ वो पानी होगा तो यह problems आ जाती है उसके अलावा पानी में यह जो pesticides वगेरा यह जो बढ़के fertilizers और pesticides तो यह जो बहके चले जाते हैं तो fertilizers क्या है बच्छो nutrients होते हैं जो plant use करके they grow अब fertilizers बहके पानी में चले गए तो क्या problem आ जाती है तो problem यह आ जाती है कि यह fertilizers और पानी में जो भी aquatic plants हैं वो use करने लग जाते हैं तो aquatic plants नीचे वाले तो नहीं लेकिन यह algae वगेरा होते हैं उपर उपर के वो इसको use करके पूरा भर जाते हैं मतलब आपने देखा होगा ना कुछ ponds और lakes में पूरा green color का एक carpet ही जैसा बन जाता है पूरा green layer पूरा covered काई जैसा और तो उसको ना eutrophication बोलते हैं मतलब यूटrophication क्या होता है कि पूरा उपर का layer काई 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 से भर गया क्यों क्योंकि fertilizer बहके जो गए थे वो उनको मिला उनको मिलने से उनने होने यो fertilizer यूज करके ते ग्रीव लाइक एनिफिंग और भर गया पूरा layer पूरा बना दिया उन्होंने अब उसकी वज़े से उपर उपर का जो वो है पानी होता है उपर का जो layer oxygen वो काई वाला layer है वो तो पूरा का पूरा oxygen और सारा sunlight और सब कुछ वो यूज कर लेता है लेकिन उसके नीचे जो aquatic life जी रही है अंदर में उसको ना ही तो oxygen मिल पा रहा है ढंग से ना ही temperature मिल पा रहा है ना ही कोई भी चीज मिल पा रही है तो अंदर ही अंदर फिर वो धीरे-धीरे मरने लग जाते हैं तो उसको utrophication बोलते हैं तो इस तरह की problems होने लग जाता है और धीरे-धीरे वो pond पूरा dry out हो जाता है रहता ही नहीं आपने सुना होगा कि पहले कोई जगे पे कि यहाँ पर पहले pond होता था अब तो है ही नहीं क्योंकि यह इस तरह की problems start होती हैं बच्चों उसको utrophication कहते हैं तो third problem जो है third problem is utrophication जो अभी मैंने समझाया आपको ठीक है तो इस तरह की problems आती है तो water ultimately should be properly एक तो clean drinking water obviously हमें use करने को बोला जाता है लेकिन मिले तो इतना सारा गंदिगी और pain तो industrial effluent उसमें directly जा रहे हैं sea waste तो है treatment होके जाते हैं बट कई जगों पे sea waste treatment होता नहीं है direct उसमें water body में उनको release किया जाता है तो है problems तो हैं ही बच्चों तो ये कुछ problems हैं जो water में होते हैं और इनका देखो तोड यही है domestic sewage जो जाए बिल्कुल थोड़ा पहले treatment हो जाए इनका फिर इनको release किया जाए तो जादा ठीक है है यह सभी चीज का वही है कि पहले यह सारे water जो है properly treat हो जाए फिर यह लोग water body में जाएं क्योंकि actually बेटा पानी जैसा रहेगा न वहां का जो distribution of organism होगा वो पानी के उपर पूरा depend करेगा कैसा पानी है आप लोग में हम लोग भी जैसे घर ढूनते हैं नया घर खरीते हैं तो देखते हैं आसपास का overall environment कैसा है पानी कितना आता है नहीं आता तो हम भी तो यह देखते है तो पानी अगर धंग से available नहीं होगा तो कौन खरीदेगा घर वहां पे तो यह सारी चीजे ह है ठीक है तो इनका देहान रखना है आपको और बस दिस इस water pollution और इसके आगे हमें soil pollution देखना है तो soil pollution के लिए just introduction एक बार में बता दूँ soil क्या है soil is soil और इसका pollution अपने को देखना है तो soil is formed by weathering of rocks यह आप जानते हो कि आज weather हूँ और कल soil बन गया नहीं this is a time consuming process और बहुत बहुत साल लग जाते हैं क्योंकि soil formation जो है अपने आप में बहुत ज़्यादा time consuming काम है और इसको form कौन करता है तो this is formed by water, wind, lichens, algae, इनके वज़े से soil बनता है इनकी वज़े से कैसे बनता है तो सबसे पहले तो sun आ जाएगा तो यह चार reasons है जिससे की soil form होता है तो देखो sun है sun क्या करता है बच्चो sun की वज़े से basically soil जब heats up the rock ठीक है मतलब धूप की वज़े से पत्थर गरम हो जाते है यह आप जानते हो है ना it heats the rock heats the rock at daytime and rock cools at night तो इससे क्या है तो दिन में क्या है rock heating की वज़े से expand हो तो ठंडे मतलब ठंडा हो जाता है तो contract हो जाता है यह contract और expansion की वज़े से धीरे धीरे वह अंदर ही अंदर खोखला होता चला जाता है पिखर जाता है तो sun तो ऐसे करता है अच्छा water कैसे करेगा तो water भी पानी में जब rocks होते है तो एक तो पानी उसके अंदर जैसे पानी में कोई भी चीज रखो तो गलता है ना बच्चो एक तो गलन हो जाती है वह अलग उसके बाद continuous पानी का जो force उसके उपर से गुजरता है तो अब ब्रेशन होता चला जाता है तो वो भी उसको धीरे-धीरे तोड़ता है ठीक है so that is water even winds भी ऐसे ही करते हैं continuous wind जो blow होता है तो rocks में अब ब्रेशन आता है और धीरे-धीरे वो खोखला होता चला जाता है and even जब lichens और algae जो होते हैं जो काई होते हैं algae, lichens जो होते हैं ये भी पत्थरों पे grow होते हैं ये algae plus fungi का mutual association होता है ठीक है? algae और fungi mutual association में रहते हैं तो lichens कहलाते हैं और जो area polluted नहीं होता lichens मिलते भी सिर्फ वहीं पर हैं ठीक है? तो rocks पे grow हो जाते हैं algae बगरा सब rocks पे चिपक जाते हैं, grow हो जाते हैं पत्थरों पे जो plants नहीं उखते हैं पत्थरों पे carpet के जैसा वो ऐसा तो ये plants क्या करते हैं? अपने acids बगरा release करते हैं rocks के अंदर obviously उस पे grown है तो जो भी metabolic waste है सब वहीं release होगा तो उस पे release होने से क्या है? फिर पत्थर धीरे धीरे अंदर वही खोखला होता चला जाता है और फिर धीरे धीरे वो degrade हो जाता है तो इन चारो reasons की वज़े से soil जो है वो form होता है ठीक है? और इसी topic को आगे भी हम और continued रखेंगे और देखने हैं कैसे soil pollute होता है और उसको कैसे हम बचा सकते हैं On this note, you take care and a good bye to you